हज़ार आठ सौ पचास का आपको कॉल बाइंग करना है। इससे क्या होगा कि मार्केट अगर दस पॉइंट भी मूव करेगा ना तो आपका प्रीमियम दस पॉइंट बढ़ जाएगा। मार्केट अगर पचास पॉइंट मूव करेगा ना तो आपका प्रीमियम पचास पॉइंट मूव कर जाएगा। और मार्केट गले welcome to my YouTube channel. साथियों, इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि ऑप्शन अगर आप बाइंग करते हैं, अगर आप बायर है और बाइंग करना पसंद करते हैं, चाहे कॉल बाइंग करते होंगे या पुट बाइंग करते होंगे, so right strike price select कैसे करेंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे देख लीजिए निफ्टी फिफ्टी है एंड ये बैंक निफ्टी है, ठीक है। तो आप अपना जो भी demet acount है, चाहे वो angel One में है या अप स्टॉक में, अगर नहीं है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं और मेरे साथ ट्रेड कर सकते हैं। सो इसके लिए सबसे पहले आपको इस पर टच करना होगा, ठीक है, चाहे निफ्टी में या बैंक निफ्टी में। जैसे टच करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे जस्ट बगल में देखेंगे आपको लिखा हुआ option chain, okay. So option chain पे क्लिक करेंगे। जैसे ऑप्शन चेन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे समझना, राइट स्ट्राइक प्राइस सेलेक्ट करने का जो मेन फंडा हम आपको बता रहे हैं, ये चीज़ आपको बहुत बड़े प्रॉफिटेबल इंसान बना सकता है। सो इसके लिए आपको क्या करना है कि आप देखिए यहाँ पे जितने भी स्ट्राइक प्राइस है जहाँ पे मार्केट चल रहा है, इससे ऊपर को इधर देख सकते हैं, उससे नीचे के इधर देख सकते हैं। अगर आपको मार्केट में पी बाई करना होगा तो इससे नीचे अब कौन बाई करना है ये भी हम बताएंगे। अगर कॉल बाई करना होगा, जैसे कि मान लीजिए लग, आपको लग रहा है कि मार्केट ऊपर जाएगा तो आपको इधर बाई करना है, ठीक है, यानी कि मार्केट ऊपर जाएगा तो इधर बाई करना है, मार्केट नीचे जाएगा तो इधर बाई करना है, नीचे साइड में। मार्केट ऊपर जाएगा तो ऊपर साइड में बाइंग करना है और मार्केट नीचे जाएगा तो नीचे साइड में बाइंग करना है। अब ये हमें देखना है कि कौन सा स्ट्राइक प्राइस को हम राइट स्ट्राइक प्राइस है। सो इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी स्ट्राइक प्राइस को इस पर टच करना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे क्या है, ये चार्ट का ऑप्शन है, इस चार्ट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे चार्ट का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हो जाएगा। और यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल करके दे-, देखेंगे तो यहाँ पे ग्रीक लिखा हुआ, इस ग्रीक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ग्रीक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका जो डेल्टा है ना वो 0.89 है। तो आपको कोशिश ये करना है कि जो भी स्ट्राइक प्राइस आपको बाइंग करना है ना, तो आपके लिए ये सही राइट मतलब स्ट्राइक प्राइस नहीं है, क्योंकि डेल्टा हमें वन के चाहिए, जो वन होगा उसी को हम बाइंग करेंगे, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए इक्कीस तीन सौ का हम ले लेते हैं, तब इसको चार्ट पे जाते हैं और इसके बाद ऑप्शन ग्रीक में हम जाते हैं। ग्रीक में जाने के बाद यहाँ पे देख रहे थे इसका भी थोड़ा सा भी कम है, 0.93 के आसपास है। तो इक्कीस तीन सौ से भी नहीं, इससे भी और भी हमको अच्छा देखना पड़ेगा। तो मान लिया जाए इक्कीस हज़ार दो सौ, इक्कीस हज़ार दो सौ को हम टच करते हैं एंड यहाँ पे जाकर के हम लोग देख लेते हैं ग्रीक में जा कर के। सो यहाँ पे देख लीजिए इसका भी लगभग लगभग डेल्टा 0.19 के आसपास है। तो इसमें भी इक्कीस हज़ार का हम लोग देख लेते हैं डायरेक्ट। तो इक्कीस हज़ार को जैसे टच करते हैं, अब यहाँ पे देख लीजिए इसका डेल्टा कितना है। हम लोग ग्रीक में जाएंगे सेम तरीके से, ये देखिए लगभग लगभग एक के आसपास है, ठीक है। तो जिसका डेल्टा एक के आसपास होगा उसी को आपको बाइंग करना है, ध्यान रखना। जिसका डेल्टा एक के आसपास होगा या एक होगा उसी को आपको बाइंग करना है, ठीक है। इसके और, और भी ऊपर आप जा सकते हैं, जैसे यहाँ पे जाएंगे देखिए इसका कंफर्म एक ही होना चाहिए, देख लेते हैं ग्रीक में जा करके, देखिए तो आपको बाइंग अभी मान लिया जाए कि मार्केट ऊपर जाएगा और ये आपको कंफर्म हो गया तो बीस हज़ार आठ सौ पचास का आपको कॉल बाइंग करना है। इससे क्या होगा कि मार्केट अगर दस पॉइंट भी मूव करेगा ना तो आपका प्रीमियम दस पॉइंट बढ़ जाएगा। मार्केट अगर पचास पॉइंट मूव करेगा ना तो आपका प्रीमियम पचास पॉइंट मूव कर जाएगा, और मार्केट गलेगा ना तो इतना आसानी से आपका प्रीमियम नहीं गलेगा, ठीक है। तो ये आपके लिए बेहतरीन है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए डेल्टा जो है सो वन के पास है, गामा यहाँ पे जीरो जीरो है, थीटा यहाँ पे जीरो जीरो है, ठीक है। तो ये चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हालांकि थीटा डी के होगा तो कितना तक गल सकता है ये सारा चीज़ अब बाद में। अगर मान लिया जाए कि आपको लग रहा है कि नहीं मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, तो नीचे जा सकता है, ठीक है। तो हम नीचे अगर मार्केट जाएगा तो हमको इस साइड का बाइंग करना होता है। तो मान लिया जाए अभी हम लोग देख लेते हैं कि किसका डेल्टा जो है सो लगभग एक के आसपास है। ऑप्शन ग्रीक में जाएंगे, ओके, फिर से हम लोग ग्रीक में जाएंगे और यहाँ पे देख लीजिए एक है, ओके। सो यहाँ पर ये अगर बाईस नौ सौ, ओके, सो बाईस नौ सौ का पी आप बाइंग कर सकते हैं अगर मार्केट नीचे जाएगा तो। तो ये आपको Right Strike Price हो गया, जिससे कि आपका अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाएगा।